जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। अवध विश्वविद्यालय b.Ed फर्स्ट ईयर और पेपर सेकंड अवध सीरीज़ के हम क्वेश्चंस आंसर देखेंगे। थोड़ी सी मैं कोशिश करूंगा कि अपनी लैंग्वेज में डिस्कस कर दूं ताकि आप जब पढ़ें तो समझने में आसानी हो जाए। तो बिना किसी देरी के अवध सीरीज़ का अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पहला प्रश्न देखेंगे दोस्तों। इसमें पहला आपका प्रश्न है शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ बताइए। तो देखिए नीचे आपको लिखा है शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ क्या है। शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला क्या है, शिक्षा है। दूसरा क्या है, दूसरा है मनोविज्ञान। इसे सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि शिक्षा से संबंधित मनोविज्ञान ही शैक्षिक मनोविज्ञान कहलाता है, यानी शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। समझ में आ गई बात? ये तो हो गई इसकी अर्थ के बारे में। थोड़ा सा इसको और एक्सप्लेन करते हैं। देखिए शिक्षा मनोविज्ञान में शिक्षा और मनोविज्ञान अलग अलग अर्थों में है, ठीक है। जिस जहाँ शिक्षा क्या है, शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन और परिमार्जन करती है, वहीं मनोविज्ञान उसी व्यवहार का अध्ययन करता है जिसका परिवर्तन हुआ है। मैं एग्जाम्पल दे दूं आपको, शिक्षा क्या है। इंसान जब शिक्षित होता है तो क्या होता है, इंसान जब पढ़ लिख लेता है तो क्या होता है, उसके बाद करें। आपने अक्सर सुना होगा कि ये पढ़ा पढ़ा लिखा इंसान लगता है। क्यों? क्योंकि उसके व्यवहार में परिवर्तन होता है। वो एक व्यवहार में परिवर्तन, वो बड़ों का आदर करने लगता है, बच्चों से प्यार करने लगता है, उसके अंदर हर एक चीज़ का अच्छा व्यवहार उसके अंदर आ जाता है, परिमार्जन कर लेता है अपने व्यवहारों का। तो ये तो बात हो गई शिक्षा की। अब उसी परिवर्तन का, जो व्यवहार आपका परिवर्तन हुआ है उसी का अध्ययन करना कि ये कैसे हुआ, कब तक रहेगा, किस कारणों से हुआ, वह आता है किसके अंदर, उसी व्यवहार का अध्ययन करता करना जिसका परिवर्तन हुआ है, क्या कहता है वह वह मनोविज्ञान है। तो जो उसके परिवर्तन का अध्ययन करना है वो मनोविज्ञान हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार इन दोनों का ध्येय किससे है, व्यवहार से है, ठीक है। अतः सीखने सिखाने की शिक्षण क्रियाओं से संबंधित यह शिक्षा दोनों मनोविज्ञान है, ठीक है। इसी प्रकार क्या कह सकते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, मनोविज्ञान का एक भाग है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होगी। चलिए चलते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। आपके अवध सीरीज का दूसरा प्रश्न है कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति का उल्लेख करिए। अब इसकी प्रकृति क्या है, कोई व्यक्ति अचानक से आपके व्यवहार के बारे में नहीं बता सकता। अब देखिए जिस प्रकार न्यूटन अपने नियम देने से पहले एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक उसी प्रकार से शैक्षिक मनोवैज्ञानिक जैसे कि स्किनर हो गए, पावलोव हो गए, थॉर्नडाइक, इन्होंने भी बहुत सारे प्रयोग करके ही अपने सिद्धांत दिए हैं, ठीक है। तो जिस प्रकार न्यूटन का कार्य करना एक वैज्ञानिक विधि है, एक साइंस के अंतर्गत आता है, ठीक उसी प्रकार से मनोविज्ञान भी एक साइंस के अंतर्गत ही आता है। तो आपका प्रश्न था कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति का उल्लेख कीजिए। तो शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है, वैज्ञानिक है, यह एक वैज्ञानिक है। इसको कई बार यूपीटेट और सीटेट में पूछा जा सकता है, गया है। जैसे कि मनोविज्ञान शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को वैज्ञानिक मानते हैं। उनका मत है कि शिक्षा मनोविज्ञान विभिन्न खोजों के लिए वैज्ञानिक विधियों को अपनाता है, ठीक है।
उनसे प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर शिक्षा जगत की समस्याओं का व्यवहारिक समाधान प्रस्तुत करते हैं और साथ ही साथ विद्यार्थियों की उपलब्धि के संबंध में भविष्यवाणी भी प्रस्तुत की जाती है। विभिन्न प्रयोगों के उपरांत विभिन्न वैज्ञानिक विधियों के बाद से यह प्रस्तुत की जाती है। कैसे? जैसे जिस प्रकार से वैज्ञानिक विधि तथ्यों का निरीक्षण एवं परीक्षण करके उनके संबंध में प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर किसी सामान्य नियम का प्रतिपादन करते हैं। जिस प्रकार से न्यूटन निरीक्षण एवं परीक्षण करके कोई नियम प्रतिपादन करते हैं, ठीक उसी प्रकार से मनोवैज्ञानिक भी वैज्ञानिक विधियों के आधार पर ही निष्कर्ष प्राप्त करके व्यवहारिक जगत में जो भी समस्याएं होती है उसका समाधान प्रस्तुत करते हैं। कहने का मतलब प्रश्न आपका यह है कि मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है, तो मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है? वैज्ञानिक है। ठीक है, अब इसकी आप एक्सप्लेन कर दीजिए, व्याख्या कर दीजिए। तीसरा आपका प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य क्या है? शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य, आपको शिक्षा मनोविज्ञान क्यों पढ़ाया जा रहा है? एक बात याद रखिए, आप टीचर बनने जा रहे हैं, इसीलिए आपको शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ाया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान एक शिक्षक के लिए कहा जाता है कि जिस प्रकार बिना बायोलॉजी पढ़े कोई इंसान डॉक्टर नहीं बन सकता, ठीक उसी प्रकार बिना शिक्षा मनोविज्ञान पढ़े कोई इंसान टीचर नहीं बन सकता। तो इसका उद्देश्य क्या है, यह क्यों पढ़ाया जा रहा है? तो देखिए, शिक्षा मनोविज्ञान का सामान्य उद्देश्य यह है, संगठित तत्वों तथा सामान्य नियमों को का एक ऐसा संग्रह प्रदान करना जिसकी सहायता से शिक्षक, कौन शिक्षक, सांस्कृतिक तथा व्यावसायिक लक्ष्यों को अधिक से अधिक प्राप्त कर सके। आपके जो सांस्कृतिक और व्यावसायिक लक्ष्य हैं एक टीचर का, वो अधिक से अधिक प्राप्त कर सके। नीचे देखिए, चीज़ें समझ में आएंगी। ऐसे सिद्धांत तथा तथ्यों की खोज जिनसे व्यक्तित्व के विकास में सहायता प्राप्त हो सके। एक शिक्षक शिक्षक बनने से पहले आपको एक अच्छा व्यक्तित्व अपनाना पड़ेगा, उसके लिए शिक्षा मनोविज्ञान बहुत ज़्यादा जरूरी है। दूसरा, शिक्षण विधि में सुधार लाया जाता है। जब आप शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ते हैं आपको विभिन्न प्रकार की शिक्षण विधियां पढ़ाई जाती है, व्याख्यान विधि, भाषण विधि, प्रयोग विधि, खोज विधि, तो आपको अनेक विधि बताई जाती है। उस विधि के आधार पर आपकी शिक्षण विधियों में क्या होती है, सुधार होती है। शिक्षक को शिक्षण कार्य करने में सहायता देना, ठीक है, आपको हेल्प मिलेगा। जैसे कि बहुत सारे आपको टेक्नोलॉजी भी पढ़ाए जाएंगे, आई सी टी में पढ़ाया जाता है, तो उन सारी चीज़ों के बाद आपका क्या होगा, आपके शिक्षण कार्य में सहायता मिलेगी। सांस्कृतिक तथा व्यावसायिक उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक सहायता होगी, ठीक है। आ, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, ये तो व्यावसायिक में आपकी क्या होगी, सहायता होगी। बालक के व्यक्तित्व का विकास होगा, जिस बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो एक अच्छा इंसान बनेगा, उसके अंदर एक अच्छी व्यक्तित्व आएगी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, चौथा प्रश्न ये है कि आत्मनिष्ठ विधि या आत्मगत विधि। यहाँ इन शब्दों को समझिए, आप शब्दों को समझेंगे स्वयं से आप लिख लेंगे। आत्मनिष्ठ विधि, देखिए किताब में तो ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, एक बार एक्सप्लेन कर देने से, समझ जाने से आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, आपके दिमाग में ज़्यादा देर रहेगी। तो प्रश्न देखिए, आत्मनिष्ठ विधि, यह आपके सीरीज का चौथा प्रश्न है। आत्मनिष्ठ, आत्मनिष्ठ आपसे मैं कहूँ आत्मसमर्पण का मतलब क्या होता है? आत्मसमर्पण का मतलब होता है कि खुद को समर्पण कर देना। तो आत्मनिष्ठ का मतलब यही होगा कि खुद को निरीक्षण करना, ठीक है, समझ में आ गई बात। इस अध्ययन विधि के अंतर्गत व्यक्ति स्वयं अपने व्यवहार का निरीक्षण करता है।
निरीक्षण करता है, व्याख्या करता है तथा विश्लेषण करता है। ठीक है, इस विधि को निरीक्षण विधि भी कहा जाता है। समझ में आ गई बात। आत्मनिष्ठि मतलब खुद के बारे में निरीक्षण करें, व्याख्या करें और विश्लेषण करें। इसके तीन भेद होते हैं। अंतर्निरीक्षण विधि मतलब इंटरनली आपको निरीक्षण करना है कि आपके अंदर की व्यवहार कैसा है, आपके बात करने का, आपको चीज़ों को समझने का, आपके पढ़ाने का व्यवहार कैसा है। बाह्य निरीक्षण विधि मतलब आउटसाइड से आप कैसे हैं, क्या ऐसा तो नहीं कि आप बच्चे आपको देख के डर जाते हैं। प्रयोगात्मक विधि, ये तीन मुख्य विधियां इनके भेद हैं। अगला प्रश्न भी इसी से जुड़ा है कि अंतर्दर्शन पद्धति के गुण बताइए। अंतर्दर्शन पद्धति मतलब अंतर्निरीक्षण विधि की बात कर रही है, अंतर्दर्शन विधि की बात की जा रही है। यही आत्मनिष्ठी मतलब खुद को इंटरनली देखना है। अब इसके गुण क्या है भैया? इसके गुण ये है कि अंतर्दर्शन पद्धति का सबसे बड़ा गुण यह है कि व्यक्ति अपनी मानसिक क्रियाओं और अवस्थाओं का ज्ञान प्राप्त करके अपने आप को समझने में समर्थ हो जाता है। अब जब आप खुद के इंटरनली के बारे में सोचेंगे आपका दिमाग कैसा है, तो उसके बारे में ज्ञान प्राप्त करके आप खुद को समझ जाएंगे। ठीक है, दूसरा इस विधि के प्रयोग से किसी भी इस दूसरा इसका गुण यह है कि इस विधि का प्रयोग किसी भी समय किसी भी स्थान पर किया जा सकता है और इसमें कोई आपको प्रयोगशाला, यंत्र और सहायता सामग्री की आवश्यकता नहीं होती। आप कभी भी कर सकते हैं, स्वयं से योग करिए, चिंतन मनन करिए और स्वयं से शांति से एक जगह बैठ के आपको खुद को समझ सकते हैं। दूसरी बात क्या है, इस तीसरा गुण क्या है कि इस पद्धति का बार बार प्रयोग करने से व्यक्ति की वैचारिक शक्ति का विकास होता है। इस पद्धति द्वारा दूसरे की मानसिक प्रक्रियाओं का भी अध्ययन किया जा सकता है। ठीक है, चीज़ें समझ में आ रही है दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे क्योंकि एक इनिशिएटिव था, मतलब मेरी कोशिश थी कि आपकी जो अवध सीरीज़ है ना, इसमें दिए गए प्रश्नों में काफ़ी ज़्यादा ऐसे शब्द हैं जिनको समझने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो मेरी कोशिश थी कि मैं एक बार आपको अपने शब्दों में समझाऊं, क्या आपको समझ में आता है कि नहीं आता है। तो इस वीडियो में हमने एक से लेके पाँच प्रश्न देखे हैं। अब अगला छः से लेके पंद्रह प्रश्न इस बात पे निर्भर करता है कि क्या ये वीडियो आपको पसंद आया कि नहीं आया। तो आपके कमेंट मुझे बताएंगे कि क्या मुझे इस चीज़ को जारी रखना कि चाहिए कि नहीं रखना चाहिए। b.Ed सेकेंड ईयर की तरफ से तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया b.Ed सेकेंड ईयर वाले बच्चों के लिए। ऐसे एक एक प्रश्न को एक्सप्लेन किया जाएगा आपकी सीरीज से, लेकिन फर्स्ट ईयर के बच्चे कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, मुझे सीरियसली मुझे आपके कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहेगा। तो दोस्तों कमेंट में अपनी राय दें कि कैसा लगा ये वीडियो, क्या मुझे इस चीज़ को कंटिन्यू करना चाहिए। और प्लीज़ अगर अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ जुड़िए और थोड़ा सपोर्ट करिए। अवध विश्वविद्यालय का ही मैं वीडियो बनाता हूँ, वो भी b.Ed से संबंधित। तो प्लीज़ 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 अपने दोस्तों या कॉलेज ग्रुप में अपने जानने वालों तक शेयर करिए, जो भी b.Ed से रिलेटेड है R M L U Awadh university का, उन तक भेजिए ताकि सारे लोग एक मंच पे जुड़े और एक साथ पढ़ाई करें। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। ये चीज़ें कैसी लगी आप कमेंट में बताइए, फिर हम इस चीज़ को जारी रखेंगे। Paper one two three four fifth जो भी हो ऐसे ही डिस्कस करके पढ़ेंगे। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।